नमस्कार दोस्तों मैं डॉक्टर ललित कुमार गंगेले अपने चैनल के एक और वीडियो में आप सबका बहुत-बहुत स्वागत करता हूं दोस्तों जैसा कि आज 26 जनवरी जो कि है हमारा घंतनत्र दिवस तो आप सभी को रिपब्लिक डे की बहुत-बहुत शुप कामना है दोस्तों आजका जो वीडियो है वो एक बाड़ी गन्फुजिंग टॉपिक के बारे में है कि जो दो प्रकार Stephen Subject और वह यह सब जानते थे ौर्डर मेडिसिन के समयß सहिंसे जानते थे अबी दो प्रकार के और डिजीज जो Organian of Medicine में ही होमियोपेथी के अंदर उत्पत्ति जिनकी हुई है वो है Sudochronic Disease and Artificial Chronic Disease और पिछले दिनों मेरे कुछ comment में मेरे कुछ subscriber के साथ मेरी comment के अंदर बातचीद चल रही थी तो I came to know कि बहुत सारे लोगों को pseudo chronic disease, sub acute disease और artificial chronic disease को ये तीनों को same समझते हैं लोग तो आज के वीडियो के माध्याम से मैं यही चीज़ क्लियर करने वाला हूँ कि what is the difference between the sub acute disease, pseudo chronic disease और artificial chronic disease तो सबसे पहले बात करते हैं sub acute अब जैसे कि acute, acute के बाद sub acute और chronic आता है तो chronic के पहले sub acute आता है तो जादा तर लोगों को ये confusion है कि शायद sub acute ही pseudo chronic है क्योंकि pseudo मतलब जो हलका फुलका सा मतलब pseudo बोलते हैं आदा हदूरा chronic तो जैसे कि sub acute मतलब ऐसा disease जो acute भी नहीं है और chronic भी नहीं हो इसके बीच में है मतलब वो acute से उपर chronic से नीचे मतलब वो आदा हदूरा chronic है तो फिर कई students के और doctors के दिमाग में क्या confusion चलता है कि शायद sub acute को ही हम pseudo chronic बोलते हैं तो ऐसा नहीं है sub acute अलग है pseudo chronic बिलकुल अलग है और कई subscribers के और कई students के दिमाग में एक और confusion होता है कि शायद artificial chronic disease को ही हम pseudo chronic disease बोलते हैं तो दोस्तो ऐसा बिलकुल भी नहीं है artificial chronic disease अपनी जगे अलग है pseudo chronic अपनी जगे अलग है sub acute अपनी जगे अलग है acute disease मतलब ऐसी बीमारी जिसका मियाद जिसका जो duration होता है वो कुछ दिन में होता है एक से लेके साथ देन छे दिन के बीच में जो disease होती है उसकी पूरी परिभाशा पर जाएं तो उसमें यह कहा गया है कि ऐसी बीमारी जो या तो खुद बाखुद सही हो जाए या अपनी vulnerability के कारण पेशेंट को मार दे उसको हम acute disease बोलता है ठीक है chronic पे आते हैं अपन सीधे chronic पे आएंगे chronic disease मतलब वो disease जो ना सही हो अपने आप ना वो patient की acutely या यका यक जान ले लो उसको हम chronic disease बोलते हैं जैसा कि हम सब जानते है chronic disease का जो duration होता है वो बहुत लंबा होता है वो मतलब years तक जैसे की जोडों का दर्द हो गया या फिर कोई और problem हो गई या अस्थमा हो गया gastric disturbances that can last for the years उससे patient बीमार ज़रूर रहता है पर chronic disease से death के chances बहुत कम रहते हैं ठीक है ना तो यह हो गई chronic तो acute समझा chronic समझा अब सब acute के आज के बीच में कि जब भी कोई बीमारी लंबा persist करे मतलब वो थी तो acute पर वो किसी कारण से सही नहीं हो पा रही है और उसका जो मियाद है वो उसकी natural definition से बाहर चला गया है मेरी बात समझे जैसे कई लोगों का suppression of fever हो जाता है तो उनको on end of fever आता रहता है वैसे तो fever देखा जाए तो वो तो acute disease है पर इन लोगों के अंदर वो fever suppress हो जाता है लीवर के अंदर जाके और वो small छोटी छोटी बोट्स में एक specific time पे जनरली evening aggravation पे वो आता है और patient हमारे पास क्या बोलता हूँ आता है सर मेरे को पिछले एक साल से बुखार आ रहा है तो पहले तो आप सोचते हो कि यार यह बात क्या कर रहा है how it is possible कि एक साल बुखार क्यों आ सकता है बिलकुल आ सकता है अगर वो suppress है तो एक regular interval पे छोटी छोटी बोट्स में भार आएगा तो this is what is known as the sub-acute disease कि ऐसी विमारी जो थी तो acute पर due to some circumstances that had turned और that has the elongated duration उसका जो span था वो बहुत लंबा हो गया तो और वो span जो है वो इसकी acute की परिभाशा से बाहर निकलाया है that is what is known as the sub-acute disease तो यहाँ पे मैंने clear करा acute, sub-acute और chronic अब हम आएंगे pseudo-acronic पे pseudo-cronic को समझने के लिए उसके लिए हम एक screen दूसरी screen पर चलेंगे क्योंकि यह जो परिभाशा है हम यहां से मैं ज्यादा अच्छे सा आपको समझा पाऊंगा तो दोस्तों जैसा कि आप देख पा रहे हैं यहां पर कि pseudo-cronic disease की definition यहां पर गूगल पर हमने सर्च करने की कोशिश की है न तो मेरे हिसाब से क्या था शूड़ो disease की ऐसी बीमारियां जो हमारी लाइफ स्टाइल के अंदर डिस्टर्बेंस के कारण होती है दोस डिजीजेस आर नोन इस दा सूड़ो chronic disease मेरी बात समझे है जैसे कि मान लीजे कोई सज्जन है वो सेडेंट्री हैबिट्स में रहते हैं वो कोई बैंक में मैनेजर है वो घंटों अपनी सीट पर बैठे रहते हैं वो ओवर टाइम भी करते हैं वो सबेरे आठ से लेकर रात को नौ बजे तक काम कर रहे हैं अब व सिस्टम का प्रॉबलम हो सकता है तो आप जैसे कि यहां पर देख पा रहे हैं कि उनको कोई भी बीमारी नेचरल डिजीज नहीं लगी आकर मतलब ऐसा नहीं हो कि वो नेचरल कोई चुड़ल चिपड़ गई हो आकर जैसे जनरली नेचरल डिजीज लोगों को पकड़ती है हां कि नेचरल डिजीज इन फॉर्म ओफ डिजीज मैलेडीज लोगों के वाइटल फोर्स पर होमियोपैथी में डिजीज का क्या मतलब परिभाशा है कि वेनेवर दवाइटल फोर्स आफ एनी हेल्दी हूमन बीन इस अफेक्टेट बाइनी नॉक्सियस और एनी डिजीज परिए जो बेन्ट मेनेजर साहब है इनको जो डिजीज है यह नोट नेचरल डिजीज क्योंकि वो डिजीज नहीं होती अगर वह नॉर्मल लाइफ इस्टाइल जी रहे होते हैं आप मेरी बास समझ रहे हैं तो मतलब उनकी जो लाइफ इस्टाइल है उसके वजह से उनको बीमारी हुई कि वो sedentary habits के कारण उनको या तो कोई metabolic disorder हो सकता, thyroid हो सकता, diabetes हो सकता, indigestion की problem हो सकती है, तो इस तरह की बीमारियों को बोलते हैं, pseudo chronic disease, यह मैंने आपको अपनी भाषा में समझाया, जो मैं समझता था, अब मैं आपको यह गूगल से बताता हूं, कि pseudo chronic diseases are the apparent disease expression that could improve through the good diet, regain and hygiene and are not due to the fundamental chronic myasem, ऐसी बीमारियां, जो हमारी life style के कारण हैं, और उनको improve कर सकते हैं, कैसे improve कर सकते हैं, good diet, मतलब एक अच्छे खाने से, यह manager साब अगर अपनी dietary habit सुधार ने तो शायद यह उस बीमारी से बाहर आ जाएंगा, and hygiene, hygiene मतलब साफ सफाई, मैं भी कोई बीमारी ऐसी होगी जैसे fungal infection, कोई गंदगी से रह रह रहा है, तो भाई गंदगी से रहने के कारण उसको fungal infection हुआ, यह कोई natural disease नहीं है, और इसलिए कहा जा रहा है कि those diseases that are not due to the fundamental chronic myasem, तो दोस्तों आपको clear हुआ कि what is the pseudo chronic myasem, तो this is known as the pseudo chronic myasem, तो अब अपनने क्या क्या देखा, अपनने देखी acute disease की परिभशा, अपनने sub acute देखा, अपनने chronic देखा, अपनने pseudo chronic देखा, अब दोस्तों, सबसे बड़ा villain हमेशा picture में एंड में आता है, उसी थरह से, जो सबसे बुरी बीमारीयों की जो category है, that is what is known as the artificial chronic disease, अब हम उसके बारे में चर्चा करेंगे, आज की तारीक में, अगर एक homeopath के पास तो patient आते हैं, तो उन सौ मैंसे लगभग लगभग 90 patient जो होते हैं, वो होते हैं, artificial chronic disease के, what is artificial chronic disease, यह क्या होता है, यह कौन सा राक्षा से, यह कौन सा दाना में जो मानवता को एक ग्रास में खाने क की कोशिश कर रहा है, अब हम इसके बारे में चर्चा करते हैं, जैसा कि आप सब जानते हैं, जो homeopath की field से belong करते हैं, कि natural disease कैसे आती है, वो vital force को attack करती है, और बंदा बीमार पड़ जाता है, अब यह जो बीमार बंदा है, जो सिर्फ एक simple innocent natural disease से affected था, यह homeopath के पास तो आता नहीं, statistics बताते हैं कि total all over earth में सिर्फ एक या 2% लोग भी homeopath का सेवल नहीं कर रहे हैं, फिर भी उनकी संख्या करोडों में हैं, पर वो 2% भी नहीं है, total population का, मतलब 98-99% लोग chance देते हैं, allopathic practitioners को, allopathic practitioner crude molecule, crude medicine का अव्योग करते हैं, crude chemical components का use करते हैं, उस बीमारी को दबाने म हैं, और वो जो crude medication होता है, that is what is known as the abuse of the medication, वो जो abuse कराया जा रहा है, all over the population में, वो अंदर जाके एक artificial disease पैदा करता है, but that artificial is not like our, हम जो पैदा करते हैं, अपनी homeopathic medicine से, वो वैसी artificial disease नहीं होती है, हम क्या करते हैं, कि हम similar medicine को देके, similimum को देके, उस patient के अंदर, उसके अंदर जो natural disease है, उससे थोड़ी powerful हम artificial disease पैदा करते हैं, और nature's law of cure के हिसाब से, जब भी कोई powerful बीमारी आती है, body के अंदर, तो weaker जो रहती है, वो out हो जाती है, तो यहाँ पर powerful बीमारी हम लोगों के द्वारा पैदा की गई है, जो की एक homeopathic medication के द्वारा है, और वो हमारे control में है, तो हम इस तरह से cure करते हैं, जब भी शरीर के अंदर कोई भी reactable component जाएगा, तो शरीर उसके response में कुछ नो कुछ पैदा करता है, अब यहाँ पर हो क्या रहा है कि patient already एक natural disease से ग्रस्त था, और alopathic दवा लेने की वज़े से उसके अ सालों तक यह दोनों बीमारियां साथ रहते रहते हैं, इनके जो symptoms रहते हैं, वो intermingle मतलब वो आपस में mix हो जाती हैं, और दोनों एक दूसरे का part बन जाती हैं, मतलब यह natural disease और जो artificial disease जो उनके crude medication से पैदा हुई थी, यह दोनों एक दूसरे का part and parcel बन जाती हैं, और ultimately यही जो दानव है, इसको हम बोलते हैं, artificial chronic disease और यह बहुत important कारण है कि आज के date में homeopathies से लोगों को सही करना दिन पर दिन कठिन होता जा रहा है, because they are not the victim of the natural disease, यह कोई natural disease के patient नहीं है, वो natural disease के patient तब हुआ करते थे जब इनको कोई बीमारी हुई थी, पर आज जब यह हमारे साम ने आये हैं, पचास डॉक्टर से इलाज कराने के बाद, एलोपेतिक फिल्ड से निराश होने के बाद, तो यह हमारे सामने आते हैं, as a case of artificial chronic disease, जिसको बोलते हैं, complicated disease, the complexion of the natural and artificial disease is known as the artificial chronic disease, and this artificial chronic disease is far much tougher to treat than the natural disease, और यही कारण है, लोगों के अंदर, हम लोग results पैदा तो बहुत अच्छे से कर रहे हैं, पर हमारे जो seniors हैं, इस लाइन के अंदर, जिनकी उमर 60-70-90 साल है, आज की तारिक में, जो 40-40-60-60 साल homeopathy की practice करे हैं, वो यह बताते हैं, कि आज की दिन में मानव के अंदर cure को, results को पैदा करना है, far much tougher than the previous time, and that all is due to artificial chronic disease तो दोस्तों, मैं उमीद करता हूँ, इस वीडियो के माध्याम से मैं अपना point आप सब तक रख पाया हूँ, और prove कर पाया हूँ, उमीद है, अगले वीडियो के अंदर बहुत जल्द मुलाकात होगी, तब तक के लिए, नमस्कार